सब्सक्राइब कीजिए Happy2Smile चैनल को और बेल के आइकन को दावाना ना भुले ताकि आपको मिली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले हे नमस्कार दोस्तों सौगते आपका आमारे इस चैनल में जिसका नाम है Happy2Smile और मै दिपक आज इस वीडियो में हम एक VR बॉक्स की अन्बॉक्सिंग करने वाले इसके साथ एक रिमोट भी मिला है हमें तो यह है दोस्तो एक VR बॉक्स 3D Virtual Reality VR Glasses with Adjustable Lenses and Remote Control यानि कि इस बॉक्स में हमें मिलेगा एक VR बॉक्स और उसके साथ एक रिमोट कंट्रोल तो चलो इस बॉक्स को कर लिया है मैंने अन्बॉक्सिंग इसके अंदर एक वाइड बॉक्स से इसे भी हम कर लेते यहां से कट यहां से हम इसे कर लेते कट कट करने के बाद यहां पर आप देख सकते हो यह हमारा VR बॉक्स तो यह bubble wrapper में लपेट के आ चुका है तो इसे हम कर लेते साइड में इसके साथ हमें मिल जाता है quick guide और lens clean करने के लिए एक कपड़ा भी इसके साथ हमें मिल जाता है तो इसे हम कर देते साइड में और इस bubble wrap को हम कर देते कट कट करने के बाद यहां पर आप यह VR बॉक्स को देख सकते हो प्लास्टिक की बिल्ड कॉलिटी इसके साथ T-shape strap मिल जाता है और एक remote भी है तो यह stretchable strap है एडजस भी इसे हम कर सकते हैं यहां से और यह प्लास्टिक का बना हुआ है तो दोस्तो साथी में इसके मिला है हमें एक Bluetooth remote तो इसकी भी unboxing हम कर लेते हैं यह जो Bluetooth remote है दोस्तो iOS यानि के Android को support करता है यहां पर इसके कुछ buttons दिये है analogs दिये है और नीचे में दो buttons दिये है यानि कि यहां पर आप cell डालके इसको use कर सकते हो Bluetooth इसके साथ दो quick guide हमें दीए गई है तो चलो इसे कर देते हैं side में तो यह जो VR box है दोस्तों काफी lightweight लगा मुझे तो यहां पर काफी smooth है एड़ जिसके और यह T-shape जो strap है stretchable है काफी हलका है अच्छा है यहां पर जो एड़ेस्टिबल buttons lens के लिए हमें मिल जाते हैं यानि कि side में आगे पीछे आप lens को कर सकते हैं यहां पर mobile insert करने के लिए हमें दिया जाता है तो इसमें हम mobile लगा सकते हैं इसमें करीबन mobile हम 4.7 inch से लेके 6 inch तक का mobile हम इसमें insert कर सकते हैं यहां पर अगर हम देखेंगे इसका तो पूरा quality जो है प्लास्टिक का है इसके साथ यह strip और यह जो lens है अगर हम इसकी lens की बात करेंगे तो high quality abs 42 mm diameter spherical resin lens material है इसमें use किया गया ठीक है तो यह काफी अच्छा है इसमें हम specs लगा के भी हम इसे use कर सकते हैं अगर आपके specs ज़्यादा बड़े ना हो तो इसमें 3D specs का अगर हम use करेंगे तो काफी experience हमें अच्छा देखने को मिल सकता है तो चलिए इसमें मैं mobile insert करके दिखा तो आपको मेरे पास यह Redmi 4 mobile है मैंने यहाँ पर इनसे insert कर दिया है यहाँ से और यहाँ पर आप अंदर देख सकते हो तो यहाँ पर आभी आपको पता तो नहीं चलेगा लिकिन जब आप use करोगे तो पता चली जाएगा अगर आपको यह उडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेर कीजिए चाइनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना बुले ताकि आपको मिले उडियो की नोटिपिकेशन सबसे पहले